जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम करने वाले हैं आपके कक्षा आठवीं गणित विषय का नवा अध्याय जो कि बीजीय व्यंजक और सर्वसमिकाएँ है। तो पिछली वीडियो में हमने प्रश्नावली 9.2 के पहले और दूसरे प्रश्न को हल किया था, तो इस वीडियो में हम तीसरे प्रश्न को हल करते हैं जो कि बिल्कुल आसान है बच्चों। ध्यान दो, यहाँ पर हमें ये बोला है कि गुणनफलों की सारणी को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर हमें ये सारणी दिया हुआ है, ठीक है, जिसको हमें गुणनफल के द्वारा क्या करना है, पूरा करना है। बिल्कुल आसान सा सवाल है, चीज़ों को समझिए, बिल्कुल ईजी लगेंगी। तो यहाँ पर देखो, ये अपने पास में प्रथम एक पद यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है, एक पंक्ति के रूप में, और द्वितीय एक पद हमें स्तंभ के रूप में दिए गए हैं। तो हमें करना कैसे है, जैसे ठीक है, यहाँ पर ध्यान दो, तो यहाँ पर पहला जो पद है यहाँ पर दो एक्स है, तो इस दो एक्स की गुणा हम इस पूरे पंक्ति के पदों के साथ करेंगे। तो दो एक्स की गुणा पहले दो एक्स से करेंगे, ठीक है, ध्यान से समझना, दो एक्स की गुणा दो एक्स के साथ करेंगे तो अचर की गुणा पहले अचर से करते हैं, दो की गुणा दो से करेंगे हो जाएगा चार, और एक्स की गुणा एक्स से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की घात दो। क्लियर बात। फिर यहाँ पर ध्यान दो, इसी दो एक्स की गुणा हमें किससे करनी है, माइनस पाँच वाई से करनी है। तो दो की गुणा जब माइनस पाँच वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का दस, और एक्स की गुणा वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स वाई, ठीक है। तो कितना आ गया, माइनस का दस एक्स वाई। फिर इसी दो एक्स की गुणा हम करेंगे तीन एक्स स्क्वायर के साथ, तो पहले दो की गुणा तीन से करो तो दो तिया छः, और एक्स की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की घात तीन, ठीक है बच्चों, इतना आसान है। अब नेक्स्ट अगला देखो, दो एक्स की गुणा करनी है माइनस चार एक्स वाई से, तो दो की गुणा माइनस चार से करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का आठ, और एक्स की गुणा एक्स वाई से करेंगे, अब देखो यहाँ पर भी एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो ये हो जाएगा एक्स की घात दो और वाई केवल एक है, तो ये हो जाएगा माइनस का आठ एक्स स्क्वायर वाई। क्लियर बात। फिर दो एक्स की गुणा हमें करनी है सात एक्स स्क्वायर वाई से, तो सात की गुणा दो से करेंगे तो सात दूनी हो जाएगा चौदह, और इस एक्स की गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर के साथ तो ये हो जाएगा एक्स की घात तीन और वाई पड़ा हुआ है। अब ध्यान दो, इस दो एक्स की ही गुणा हम किससे करेंगे, माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ, तो माइनस नौ की गुणा दो से होगी तो माइनस का कितना हो जाएगा अट्ठारह, और इस एक्स की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ होगी तो ये हो जाएगा एक्स की घात तीन, और क्या बचा है, वाई स्क्वायर बचा हुआ है। क्लियर बात। इसी प्रकार से बाकी सबको हमें गुणा करना है, ठीक है। तो चलिए करते हैं, माइनस पाँच वाई की गुणा दो एक्स से पहले करेंगे, माइनस पाँच की गुणा दो से करेंगे आ जाएगा माइनस का दस, और एक्स की गुणा वाई से होगा तो ये हो जाएगा एक्स वाई। क्लियर बात। नेक्स्ट अगला देखो, माइनस पाँच वाई की गुणा माइनस पाँच वाई से करेंगे तो माइनस पाँच की गुणा माइनस पाँच से होगा तो ये प्लस का क्या हो जाएगा पच्चीस, और y की गुणा जब y से होगी तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर। फिर माइनस पाँच वाई की गुणा हम किससे करेंगे, तीन एक्स स्क्वायर के साथ, तो माइनस पाँच की गुणा तीन से होगी तो ये हो जाएगा माइनस का पंद्रह बच्चों, ठीक है। अब y की गुणा जब एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। अब माइनस पाँच वाई की गुणा हम किससे करेंगे, माइनस चार एक्स वाई, तो माइनस चार की गुणा जब माइनस पाँच के साथ करेंगे तो माइनस से माइनस कट जाएगा और पाँच चौके यहाँ पर हो जाएगा बच्चों बीस। क्लियर बात।
अब y की गुणा एक्स वाई से करेंगे तो x तो सेम रहेगा, अब y की गुणा y से होगी तो ये हो जाएगा y स्क्वायर, ठीक है। अब देखो माइनस पांच वाई की गुणा किससे करनी है, सात एक्स स्क्वायर वाई के साथ, ठीक है। तो माइनस पांच की गुणा जब सात से करेंगे तो आ जाएगा माइनस का पैंतीस। क्लियर बात बच्चों। अब y की गुणा जब एक्स स्क्वायर वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और एक y यहाँ पर एक y यहाँ पर, तो y की घात दो हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट माइनस पांच वाई की गुणा माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो माइनस पांच की गुणा पहले माइनस नौ से करेंगे तो कितना आ जाएगा प्लस का पैंतालीस, और y की गुणा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और y की घात तीन हो जाएगी बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट अगला देख लें यहाँ पर, तो तीन एक्स स्क्वायर की गुणा हमें इस पूरे के साथ करनी है, तो तीन एक्स स्क्वायर की गुणा दो एक्स से करेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास छः एक्स की घात तीन, और तीन एक्स स्क्वायर की गुणा जब माइनस पाँच वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का पंद्रह एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। अब ध्यान दो, तीन एक्स स्क्वायर की गुणा हम किससे करेंगे, तीन एक्स स्क्वायर से, तो तीन की गुणा तीन से करेंगे तो हो जाएगा नौ, और एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगी एक्स की घात चार। समझ में आई बात, क्योंकि यहाँ भी एक्स की घात दो थी और यहाँ भी एक्स की घात दो, तो टोटल कितना हो गया एक्स की घात चार। अब तीन एक्स स्क्वायर की गुणा जब हम करेंगे माइनस चार एक्स वाई के साथ, जब तीन एक्स स्क्वायर की गुणा हम करेंगे माइनस के चार एक्स वाई से, तो तीन की गुणा जब माइनस चार से करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का बारह, और जब एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स वाई से करेंगे तो हो जाएगा एक्स की घात तीन वाई। क्लियर बात। अब एक्स स्क्वायर की तीन एक्स स्क्वायर की गुणा हमें किससे करनी है, सात एक्स स्क्वायर वाई से, तो तीन की गुणा जब सात से करेंगे तो ये हो जाएगा इक्कीस, और एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की घात चार और वाई हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दो, तीन एक्स स्क्वायर की गुणा जब माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का नौ, और तीन की गुणा पहले करेंगे तो माइनस का हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस बच्चों, और एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की घात चार वाई स्क्वायर, ठीक है बच्चों। इतना आसान प्रश्नावली है। अगला देखते हैं, तो यहाँ पर दिया है माइनस का चार एक्स वाई, माइनस का चार एक्स वाई की गुणा दो एक्स से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस का आठ, और एक्स वाई की गुणा जब एक्स से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई। अब माइनस चार एक्स वाई की गुणा करेंगे माइनस पाँच वाई से, तो पहले देखो माइनस चार की गुणा माइनस पाँच से करो तो माइनस माइनस प्लस चार पाँच छः बीस हो जाएगा, और एक्स वाई की गुणा जब वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। अब माइनस चार एक्स वाई की गुणा तीन एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे, पहले अचरों की गुणा करो, माइनस चार की गुणा तीन से करेंगे आएगा माइनस का बारह, और एक्स वाई की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो ध्यान से देखो यहाँ पर एक एक्स है और वहां पर दो है, तो एक्स की घात कितना हो जाएगा, एक्स की घात तीन वाई। क्लियर। नेक्स्ट आगे देखते हैं, तो माइनस चार एक्स वाई की गुणा हमें करनी है माइनस के चार एक्स वाई से, तो माइनस से माइनस कट जाएगा और चार चौके कितना होगा सोलह। अब एक्स वाई की गुणा एक्स वाई से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बच्चों, ठीक है। माइनस चार एक्स वाई की गुणा सात एक्स स्क्वायर वाई से करनी है तो माइनस चार की गुणा सात से करेंगे तो माइनस का क्या हो जाएगा अट्ठाईस, और एक्स वाई की गुणा एक्स स्क्वायर वाई के साथ करेंगे, करेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स की घात तीन वाई। क्लियर।
एक्स की घात तीन माइनस चार एक्स वाई की गुणा जब हम सात एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो एक्स की घात तीन और वाई की घात यहाँ पर दो हो जाएगा बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट देखो तो माइनस चार एक्स वाई की गुणा जब हम करेंगे माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ तो माइनस से माइनस कैंसिल, नौ चौके कितना हो जाएगा बच्चों छत्तीस, और एक्स वाई की गुणा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो हो जाएगा एक्स की घात तीन और वाई की घात भी तीन। क्लियर बात। अगला देखो सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा हमें करनी है इस पूरे पद के साथ, तो सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा दो एक्स से करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह एक्स की घात तीन वाई, सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा हम करेंगे माइनस पाँच वाई से तो सात पाँच पैंतीस माइनस का पैंतीस एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर हो जाएगा। सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा तीन एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो सात तीन तो कितना हो गया इक्कीस, और एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ होगी तो एक्स की घात चार और क्या बच गया यहाँ पर वाई बच गया बच्चों, ठीक है। अब देखो सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा हम किससे करेंगे माइनस चार एक्स वाई के साथ, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का अट्ठाईस एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा अपने पास एक्स की घात तीन, यहाँ पर भी वाई है वहां पर भी वाई है तो वाई की घात दो। क्लियर बात। अब देखो सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा हम किससे करेंगे सात एक्स स्क्वायर वाई से, तो सात सात कितना होता है उनचास, और ये हो जाएगा एक्स की घात चार और वाई की घात दो। क्लियर बात। अब देखो सात एक्स स्क्वायर वाई यहाँ पर दिया हुआ है तो सात एक्स स्क्वायर वाई की गुणा जब हम करेंगे माइनस के नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ तो कितना हो जाएगा नौ सात तिरसठ, यानी माइनस का तिरसठ ये हो गया, और एक्स स्क्वायर वाई की गुणा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो एक्स की घात तो हो जाएगा चार और वाई की घात हो जाएगी तीन। क्लियर। लास्ट देख लेते हैं, ठीक है, बिल्कुल ही बेहतरीन सवाल है, बढ़िया सवाल है, ठीक है। प्रैक्टिस के तौर पर अगर देखा जाए तो काफी बढ़िया ये प्रश्न है, ठीक है। इससे क्या है कि अपने जो आगे के प्रश्नावली करने वाले हैं उसमें अपना हाथ क्या हो जाएगा बच्चों, बैठ जाएंगी, आगे के प्रश्न करने में आसानी नहीं होगी, इसलिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते नहीं हैं, ध्यान दो। तो माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा हम दो एक्स के साथ करेंगे तो कितना हो जाएगा, पहले अक्षरों की गुणा करो, माइनस नौ की गुणा दो से करेंगे तो माइनस का अट्ठारह, और एक्स स्क्वायर की गुणा एक्स से होगी तो एक्स की घात तीन वाई स्क्वायर, ठीक है, वाई स्क्वायर यहाँ पर बच गया। अब माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा माइनस पाँच वाई के साथ करेंगे तो माइनस माइनस कट जाएगा, नौ पाँच छः पैंतालीस, और ये हो जाएगा अपने पास एक्स स्क्वायर वाई की घात तीन। माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा हम किससे करेंगे तीन एक्स स्क्वायर के साथ, तो पहले अक्षरों की गुणा करो, माइनस तीन की माइनस नौ की गुणा तीन से करेंगे तो हो जाएगा माइनस का सत्ताईस, और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर के साथ करेंगे तो एक्स की घात चार और वाई की घात दो, ठीक है। अब माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा किससे करेंगे माइनस के चार एक्स वाई से, तो पहले अक्षरों की गुणा करो, नौ चौके छत्तीस और माइनस से माइनस कट जाएगा। अब देखो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है तो ये हो जाएगा एक्स की घात तीन वाई की घात तीन गुणा करने के पश्चात में, ठीक है। अब माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा हमें करनी है सात एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर वाई के साथ में, ठीक है। तो पहले अक्षरों की गुणा करो, नौ सात कितना होता है तिरसठ, तो ये माइनस का कितना हो जाएगा बच्चों तिरसठ। अब गुणा करो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर से, तो ये तो हो जाएगा x की घात चार और y की घात तीन हो जाएगा बच्चों। क्लियर बात। लास्ट देखो तो माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा माइनस नौ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करनी है, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब नौ की गुणा नौ से करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ नवा इक्यासी, और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की गुणा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ करेंगे तो यह आ जाएगा एक्स की घात चार वाई की घात भी चार, ठीक है बच्चों। तो ये प्रश्न यहाँ पर समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल के साथ जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो ज़रूर SUBSCRIBE कर लें। सारे प्रश्न आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। मिलते हैं अगले प्रश्न के साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद।